झारखण्ड में विधानसभा चुनाव की तैयारी जोरों पर चल रही है, जहां सभी पार्टी अपने स्तर पर प्रचार प्रसार कर रही है। पर टिकट को लेकर इंडिया गठबंधन और एनडीए में तनातनी अभी भी चल रही है। पर इसी बीच विधानसभा चुनाव के लिए प्रत्याशी तय करने की प्रक्रिया में भाजपा ने शुक्रवार को सभी जिलों के पार्टी अध्यक्षों के साथ रायशुमारी की, जहां रांची स्थित प्रदेश भाजपा कार्यालय में चुनाव सह प्रभारी और असम के मुख्यमंत्री himantabiswasarma ने इस बैठक में सभी जिला अध्यक्षों से सवाल जवाब किया। छह प्रमंडलों के लिए हुई अलग अलग बैठकों में हर एक विधानसभा सीट के लिए संभावित प्रत्याशियों का नाम पूछा गया। पर इसी बीच हिमंता ने ऐसा सवाल कर दिया कि जिससे भाजपा के खेमे में हलचल तेज हो गई। दरअसल हिमंता ने पार्टी के नेताओं से पूछा कि अगर उन्हें टिकट नहीं मिला तो वे क्या करेंगे। बंद कमरे में हुई इस बैठक में कुछ जिला अध्यक्षों ने अपने आप को प्रत्याशी बताया। himantabiswasarma ने पूछा कि अगर आपको टिकट नहीं मिलेगा तो क्या फिर भी आप लड़ेंगे। इधर जानकारी के मुताबिक इनमें से एक दो नेताओं ने कहा कि अगर पार्टी टिकट नहीं देगी तब सोचेंगे कि क्या करना है। बाकी ने कहा कि टिकट नहीं मिला तो संगठन जो निर्देश देगी वही करेंगे। तो ऐसे में माना जा रहा है कि टिकट घोषणा के बाद भी कई नेता पार्टी बदल सकते हैं। इधर आपको बता दें कि भाजपा पहले दौर में 15 से 20 प्रत्याशियों का नाम घोषित करने की तैयारी में है। वहीं पार्टी के नामी गिरामी और वरिष्ठ नेताओं को आदिवासी सीटों से लड़ाने की तैयारी है। हाल ही में himantabiswasarma ने कहा था कि पार्टी शीघ्र ही उम्मीदवारों की पहली सूची जारी करेगी। साथ ही भाजपा झारखण्ड विधानसभा के लिए अपनी चुनावी घोषणा पत्र भी जारी करने वाली है। इसके साथ ही आपको यह भी बता दें कि अभी जयराम महतो की पार्टी ने अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है, जहां छह प्रत्याशियों की घोषणा की गई है, जहां जयराम महतो डुमरी से चुनाव लड़ेंगे। तो इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहे सोशल संवाद। मैं आकाश पोद्दार, जय हिंद।